हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? हो आप सब बढ़िया होंगे। और मॉर्निंग के सुबह आप सभी का welcome है तहे दिल से। और यहाँ पे देखिए कुछ मटर हमने छील लिया था, कुछ यहाँ पे अभी तैयारी करनी है। तो यहाँ पे देखिए हमने मटर छील रहे हैं और बस यहाँ पे अब आ गए हैं किचन में चाय बनाने के लिए, क्योंकि मॉर्निंग में हमारा टी हो चुका था, लेकिन अभी बन रही है दूध वाली चाय। और मैं दूध वाली चाय नहाने के बाद ही बनाती हूँ। तो यहाँ पे पति देव जी को अभी पहले ही चाय पीना होता है, लेकिन मैं नहाने के बाद ही दूध वाली चाय बनाती हूँ। तो आइए आप लोग भी पी लीजिए। फिर आज मैं बहुत ही स्पेशल सी सब्ज़ी आप लोग से शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ ज़रूर वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पे मैं ग्लास में ही चाय छाने ले रही हूँ। तो यूट्यूब फैमिली आइए आप लोग भी सर्दियों की गर्मा गर्म चाय पी लीजिए। तो चलिए फिर यहाँ पे मटर, ये देखिए ढेर सारे मटर रखे हुए हैं और हमने सुबह टाइम ही छील लिया था इसको और कुछ शाम को। और यहाँ पे बनाने वाले हैं सर्दियों की स्पेशल सब्जी, सबको पसंद आने वाली maternimona. तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल लिया कढ़ाई। हमारे यहाँ सरसों के तेल में ही सब्ज़ी बनती है, नहीं तो फिर सब्ज़ी कोई खाता ही नहीं है। और यहाँ पे तेल गर्म हो जाएगा, हमने आलू काट के रखी हुई है, ये देखिए पानी से अभी निकाला जस्ट। और ये कुछ लहसुन मिर्ची है जो मसाला हमको अभी पीसने हैं। तो चलिए जब तक हम आलू को फ्राई कर लेते हैं, इसके बाद हम मटर को पीसते हैं। अभी मटर वगैरह हमने पीसा नहीं है, तो आलू को अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इतनी मटर हमने बचा के रखी, इतना मटर है तो हम पीस ही ले रहे हैं हरा maternimona बनाने के लिए। यहाँ पे लिया है लहसुन, अदरक, तीन मिर्च और इतना हमारा धनिया पत्ता है, इनको भी हम पीस के लेंगे। और ये देखिए ये धीरे धीरे यहाँ पे आलू फ्राई हो चुकी है, तो अभी इसको चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। और यहाँ पे हमारा धनिया का मसाला भी पीसने के लिए रेडी है और मटर पिस चुका है। तो चलिए इसको हमने देखिए आलू को साइड में कर लिया, जो बचा हुआ तेल है उसी में हम यहाँ पे तड़का लगा रहे हैं, जीरे का तड़का लगा रहे हैं और मेथी का। और यहाँ पे तड़का लगाने के बाद हम क्या डालने वाले हैं, ये तेल हमारा उतना ही है, तेल हमने पहले थोड़ा ज़्यादा डाल लिया था और ये अब हमने डाले है पीसा वाला मटर और इसको तेल छोड़ने तक इसको पकाना भूनना है, ताकि जितना अच्छा सा भुनता है उतना अच्छा सा पूरा टेस्ट आता है। और यहाँ पे देखिए जो खड़े मटर थे ना उनको भी हमने डाल दिया, वो भी भुन जाए साथ में। और यहाँ पे मटर देखिए भुन कर रेडी हुई, तेल दिख रहा है आपको ना, तो मटर हमारा भुन चुका है। अब इसी में हम ऐड करते जाएंगे मसालों को। तो यहाँ पे हम ये धनिया पाउडर, सॉरी हल्दी पाउडर यहाँ पे ऐड कर रहे हैं और इसको हम थोड़ा सा इसे भून देंगे, चला देंगे। और ये क्या है ना सिल्वर की कढ़ाई है तो इसमें थोड़ा सा मतलब चिपकने लगता है, लोहे की कढ़ाई बनाओ ना तो चिपकता नहीं है, नॉन स्टिक में भी नहीं चिपकता है।
और यहाँ पे हम धनिया पाउडर डाल रहे हैं। और बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी सच में बनकर ये रेडी हुई थी। आप लोगों में से जिन्होंने ऐसी सब्ज़ी नहीं बनाया तो ज़रूर एक बार ट्राई करना। बहुत ही बढ़िया से ये सब्ज़ी रेडी होती है। और यहीं पे हम डाल देंगे फ्राई आलू। तो यहाँ पे फ्राई आलू डाल के हम इसको मिक्स कर देंगे। और इस सब्ज़ी में हम टमाटर की यूज़ बिल्कुल नहीं करने वाले, क्योंकि ये टेस्ट में सबसे हट के आने वाली है सब्ज़ी। और ये देखिए भुन चुकी है हमारी ये सब्ज़ी। बहुत ही अच्छी तरह से देख सकते हैं, मटर वगैरह बढ़िया लपट गया मतलब अच्छे से मसाला वगैरह सब भुन गए हैं। और चलिए फिर, और देखिए दोस्तों जो यहाँ पे हमने हरा मसाला, धनिया वगैरह पीस के रखा है ना, अब यहीं पे हम ऐड कर देंगे, क्योंकि हमारी सब्ज़ी तो बढ़िया अच्छी तरह भुन गई। अब इसको दो मिनट तक, तीन मिनट तक हम अच्छी तरह से भूनेंगे। और भूनने के बाद ये देखिए यहाँ पे सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया से सच में खुशबू आ रही थी। और जिसको यदि सूखी खानी है ना तो यहाँ पे सब्ज़ी में नमक आप ऐड कर लो, ताकि ये भूनते भूनते ये ऐसे पक जाए। देखिए यहाँ पे मैं तरी वाली बना रही हूँ, सब्ज़ी हमारी भुन चुकी है। और तरी वाले बच्चों को बहुत पसंद आती है, रोटी, चावल किसी में भी खा लें। और यहाँ पे देखिए जिसमें मैंने मसाला पीसा था ना, उसी से मैं पानी डाल रही हूँ ताकि उसका जो भी मसाले वगैरह लगे हैं ताकि वेस्टेज ना हो। और यहाँ पे देखिए मैंने पानी इसमें डाल दिया है। और ये देखिए इसमें पानी थोड़ा सा और डालेंगे क्योंकि अभी थोड़ा पकेगा ना तो और भी अच्छा इसका तरी बहुत अच्छा लगता है। और इसी में डाल देंगे हम नमक। और ये हमारी सब्ज़ी को बढ़िया इसको ढक देंगे। तो चलिए फिर हम इसको ढक देते हैं और छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए। और ये देखिए पाँच मिनट बाद सब्ज़ी हमारी, ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर दिख रहा है। जो भी है मसाले वगैरह है सब थोड़ी ऊपर आ गए हैं। और ये हमारी तरी वाली सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई। सच में यार बहुत ही मस्त एकदम एक नंबर की सब्ज़ी बनकर रेडी हुई थी। और इसमें देखे हैं पूरी मटरे मटर की सब्ज़ी है। और फिर चलिए फिर यहाँ पे सब्ज़ी की गैस को हम बंद कर देंगे और यहाँ पे बनाते हैं। चलिए फिर रोटियाँ और फिर लगाते हैं। तो चलिए फिर आज हमारी सब्ज़ी रोटी यहाँ पे खाना हमने बनाया था। और फिर उसके बाद ये वीडियो है दोपहर टाइम का, दोपहर का दो या तीन बजे का वीडियो है। और यहाँ पे मैं आंवला पकाई थी तो यहाँ पे आंवला घोटने के लिए बैठ गई थी। और यहाँ पे हमें बनाना है आंवला का लच्छा अचार बनाना है। तो आपको आज का हमारा ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर एक बार बताना आप लोग। और प्लीज़ हमारे चैनल पे पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो आपको टाइम से मिल जाए। और प्लीज़ आपको हमारा ब्लॉग कैसा लगा ये आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और जो भी आपके सवाल हों तो ज़रूर आप बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगी बताने के लिए। और जो भी ब्लॉग में आपको मतलब समझ आ रहा है कि मैं गलत कर रही हूँ वो भी मुझे आप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक राधे राधे, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और ठंडी से बचाव ज़रूर कीजिएगा।